उपंडर भोरस के अंतिगर साइं वीजन पब्लिक स्कूल भ्रेडी में तीसमी सव जूनिय स्टेट बास्केट बॉल चेंपिंशिप के खिताब शिमला और पॉंटा साहिव की टीमों ने जीता जिला बास्केट बॉल संग हमिरपूर वे हिमांचल प्रदीस बास्केट बॉल एस्सेशन के सोजन्य से हो रही प्रतियोगिता का समापन हो गया जिसमें मुख्यतिती स्टेट बास्केट बॉल एस्सेशन के परधान मनीश शर्मा ने शिर्कत की मुख्यादिती ने अपने संबोधन में प्रतियोगीता के सफल आयोजन के लिए बधाये दी वो विजिता वो विजिता रही टीमों को बधाये दी इस परतियोगिता में लड़कों के प्रतम सेमी फाइनल जी एन पीएस पॉंटा साहिब हमिरपूर के बीच खेला गया जिसमें हमिरपूर 46-40 से वीजिता रहा वहीं दूसरे सेमि-फाइनल मैच में कांगडा वह शिम्ला के बीच खेला गया, जिसमें सििम्ला 60 वह 48 वह जिता रहा, फाइनल मैच शिमला वह हमीरपुर के बीच खेला गया, जिसमें श्रिम्ला ने 32-32 के स्कोर से मैच जीत कर ट्रॉफी पर कबजा कर लिया उधर लड़कियों का फाइनल मैच जी एन पीएस पॉंटा साहिब कांगडा की बीच में खेला गया जिसमें जी एन पीएस पॉंटा साहिब की टीम ने 32-20 से खिताब अपने ना किया यह जानकारी अज जर उपस्तित रहे